नमस्कार दोस्तों, Practice Wallah यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग railway youth science book का प्रैक्टिस सेट नंबर 55 पर इस वीडियो में बात करेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। दोस्तों आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंस समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक नंबर कह रहा है कि धातुओं के पतली तार के रूप में ढलने की विशेषता क्या कहलाती है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि धातुओं के पतली तार के रूप में ढलने की विशेषता क्या कहलाती है। तो आपको तन्यता कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? तो तन्यता कहलाती है। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दो नंबर कह रहा है कि धातुओं की पतली चादरों के रूप में परिवर्तित किए जाने की क्षमता को क्या कहा जाता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि धातुओं की पतली चादरों के रूप में परिवर्तित किए जाने की क्षमता को क्या कहा जाता है। तो आघातवर्धनीयता कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? तो आघातवर्धनीयता कहा जाता है। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तीन नंबर कह रहा है कि धातु अपनी वास्तविक स्थिति में डैश में विद्यमान होती हैं। तो धातु अपनी वास्तविक स्थिति में मुक्त स्थिति में विद्यमान होती हैं। कब विद्यमान होती हैं दोस्तों? तो मुक्त स्थिति में। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको चार नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या ठोस, द्रव और गैस तीनों रूपों में पाया जाता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि क्या ठोस, द्रव और गैस तीनों रूपों में पाया जाता है। तो अधातु जो है आपको ठोस, द्रव और गैस तीनों रूपों में पाया जाता है। क्या पाया जाता है? तो अधातु पाया जाता है। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पाँच नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक नम्य या लचीली है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सी धातु सबसे अधिक नम्य या लचीली है। तो एजी यानी कि चांदी धातु जो है सबसे अधिक नम्य या लचीली है। कौन है दोस्तों? तो एजी यानी कि चांदी धातु जो है सबसे अधिक नम्य या लचीली है। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको छः नंबर कह रहा है कि लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए निम्न में से क्या मिलाया जाता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुन कर बताना है कि लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए निम्न में से क्या मिलाया जाता है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा कार्बन मिलाया जाता है। क्या मिलाया जाता है दोस्तों? तो कार्बन मिलाया जाता है। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सात नंबर कह रहा है कि डैश सबसे नमनीय या तन्यशील धातु है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सबसे नमनीय या तन्यशील धातु है। तो ए यू यानी कि सोना जो है सबसे नमनीय या तन्यशील धातु है। कौन है दोस्तों? तो ए यू यानी कि सोना है। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको आठ नंबर कह रहा है कि मैलिएबल डैश के गुण को दर्शाता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि मैलिएबल किसके गुण को दर्शाता है। तो मैलिएबल जो है आपको धातु के गुण को दर्शाता है। किस गुण को दर्शाता है? तो धातु के गुण को। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको नौ नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में होता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में होता है। तो आपको गैलियम होता है। कौन होता है दोस्तों? तो गैलियम होता है। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दस नंबर कह रहा है कि एक धातु के उस गुण को क्या कहा जाता है जिसमें उसकी सतह चमकदार होती है। तो उसे धात्विक चमक कहा जाता है। उस गुण को क्या कहा जाता है? तो उस गुण को धात्विक चमक कहा जाता है। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि एक धातु के उस गुण को क्या कहा जाता है जिसमें उसकी सतह चमकदार होती है, तो उसे धात्विक चमक कहा जाता है। उस गुण को क्या कहा जाता है? तो आपको धात्विक चमक कहा जाता है। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ग्यारह नंबर कह रहा है कि धातु आघातवर्धनीय और कोमल होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि धातु के परमाणुओं की परतें एक दूसरे पर फिसल सकती हैं, इसीलिए होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि धातु के परमाणुओं की परतें एक दूसरे पर फिसल सकती हैं, इसीलिए होती हैं। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बारह नंबर कह रहा है कि धातुओं के ऑक्साइड आमतौर पर डैश होते हैं। तो धातुओं के ऑक्साइड आमतौर पर आपको बेसिक होते हैं। कैसे होते हैं? तो बेसिक होते हैं। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तेरह नंबर कह रहा है कि अधातु कक्षीय ताप पर तरल होती हैं, तो ब्रोमीन का होती है। किसकी होती है? तो ब्रोमीन का। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि अधातु कक्षीय ताप पर तरल होती हैं, तो ब्रोमीन का होती है। किसकी होती है? तो ब्रोमीन का। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको चौदह नंबर कह रहा है कि डैश एकमात्र अधातु हैं जो तरल अवस्था में मौजूद हैं। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुन कर बताना है कि कौन एकमात्र अधातु हैं जो तरल अवस्था में मौजूद हैं। तो वह है ब्रोमीन। कौन है दोस्तों? तो ब्रोमीन है। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पंद्रह नंबर कह रहा है कि सौर पैनल में निम्न में से कौन सी धातु प्रयुक्त होती है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि सौर पैनल में निम्न में से कौन सी धातु प्रयुक्त होती है। तो सिलिकॉन धातु प्रयुक्त होती है। कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? तो सिलिकॉन धातु। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सोलह नंबर कह रहा है कि अधातुओं के ऑक्साइड प्राकृतिक में डैश होते हैं। तो अधातुओं के ऑक्साइड प्राकृतिक में अम्लीय होते हैं। कैसे होते हैं दोस्तों? तो अम्लीय होते हैं। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सत्रह नंबर कह रहा है कि जिन तत्वों में धातुओं और अधातुओं के बीच के मध्यवर्ती गुण होते हैं उन्हें उपधातु यानी कि मेटलॉइड कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसे उपधातु यानी कि मेटलॉइड के रूप में जाना जाता है? तो जर्मेनियम को जाना जाता है। किसे जाना जाता है दोस्तों? तो जर्मेनियम को। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 18 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग सर्वाधिक आमतौर पर सौर पैनलों में अर्धचालक के रूप में किया जाता है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा गैलियम और आर्सेनिक का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है दोस्तों? तो गैलियम और आर्सेनिक का। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 19 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक उपधातु है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सी एक उपधातु है। तो सिलिकॉन जो है एक उपधातु है। कौन है दोस्तों? तो सिलिकॉन है। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 20 नंबर कह रहा है कि डैश को विद्युत ऋणात्मक तत्वों के रूप में जाना जाता है क्योंकि वे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके ऋण आवेशित आयन बनाते हैं। तो आपको अधातुओं को विद्युत ऋणात्मक तत्वों के रूप में जाना जाता है क्योंकि वे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके ऋण आवेशित आयन बनाते हैं। कौन बनाते हैं? तो अधातुओं को। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 21 नंबर कह रहा है कि अधातुओं के गुणधर्मों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सामान्यतः सत्य नहीं है? तो अधातुएं चालक होती हैं, यही जो है आपका सत्य नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अर्ध अधातुओं के गुण जो हैं चालक नहीं होते हैं, जबकि इसमें कह रहा है कि चालक होते हैं, यही जो है आपका सत्य नहीं है। तो ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 22 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा उपधातुओं को गुणधर्म है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा उपधातुओं को गुणधर्म है। तो अर्धचालक जो है आपको उपधातुओं को गुणधर्म है। कौन है दोस्तों? तो अर्धचालक हैं। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 23 नंबर कह रहा है कि धातुएं विद्युत की अच्छी सुचालक होती हैं क्योंकि उनमें बहुत सारे ढीले आबंधित डैश होते हैं, क्योंकि उनमें बहुत सारे ढीले आबंधित इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्या क्या होते हैं दोस्तों? तो इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 24 नंबर कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन गलत है। चार कथन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा कथन गलत है। तो कथन ए कह रहा है कि अधातुएं ऋण आयन बनाती हैं, बिल्कुल कथन ए जो है आपका सही है, यानी कि ये सही है। कथन बी कह रहा है कि अधातुएं अम्लीय ऑक्साइड बनाती हैं, बिल्कुल कथन बी भी आपका सही है। कथन सी कह रहा है कि अधातुएं धन आयन बनाती हैं, ये कथन जो है आपका गलत है। कथन डी कह रहा है कि अधातुएं विद्युत की कुचालक होती हैं, बिल्कुल कथन डी भी आपका सही है। केवल कथन सी जो है आपका गलत है, तो आपको गलत कथन ही चुनना था, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 25 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्ध्वपातन कर सकता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा ऊर्ध्वपातन कर सकता है। तो अमोनियम क्लोराइड जो है आपको ऊर्ध्वपातन कर सकता है। कौन कर सकता है? तो अमोनियम क्लोराइड जो है आपको ऊर्ध्वपातन कर सकता है। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, आज का प्रैक्टिस सेट में इतना ही सवाल था। मैं उम्मीद करता हूं कि सारे सवाल आपको याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारे सवाल याद नहीं हुआ है तो इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा। ओके, मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों एंड बाय।